हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं स्वाति आप लोगों का स्वागत करती हूँ ड्यूका एकेडमी में। आज हम हिस्ट्री का बचा हुआ चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं। पहला पार्ट मैंने पढ़ के बता दिया है आप लोगों को और आप समझ चुके होंगे, पर आज हम सेकंड पार्ट करने जा रहे हैं। आप लोग मेरे साथ ध्यान से सुनिएगा भी और समझिएगा भी, ठीक है मेरे दोस्तों? तो चलिए शुरू करते हैं हिस्ट्री का बचा हुआ पार्ट। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि जितने भी पीपल्स होते हैं वो बेस्टाइल के ऊपर हमला कर देते हैं, ठीक है? बेस्टाइल को तोड़ देते हैं, राजा के जितने भी गवर्नमेंट के जितने भी किले होते हैं उन सबके ऊपर हमला कर देते हैं, गुस्से में हमला कर देते हैं। तो जो राजा होता है उस टाइम पे उनसे डायरेक्ट पूछता है लोगों से कि क्या बात है बताओ। तो लोग कहते हैं कि हमें अपना एक कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए, संविधान चाहिए, अपना संविधान बनाना है हमें। तो राजा वैसे ही डरा हुआ होता है और सहमा हुआ होता है, तो राजा कहता है ठीक है भाई, तुम लोग अपना संविधान बना लो, मैं ऑर्डर दे देता हूँ, ठीक है? क्योंकि वो डरा हुआ होता है पहले से ही, उसको डर होता है कहीं लोग मुझ पे ही हमला ना कर दे, इसलिए वो ऑर्डर दे देता है। फिर क्या होता है, इसके ही बीच पॉलिटिकल ग्रुप्स बन रहे होते हैं। क्या बन रहे होते हैं? Political groups. जो पॉलिटिकल ग्रुप्स होते हैं, जैसे क्या होता है पॉलिटिकल ग्रुप्स, तीन लोगों सोच सेम है, तीन लोगों की सोच या चार लोगों की सोच सेम है, वो लोग मिलके अपना एक पॉलिटिकल ग्रुप बना लेते हैं, ठीक है? पॉलिटिकल ग्रुप बना लेते हैं वो लोग मिलके अपना, क्योंकि उनकी सहमति होती है, सेम सेम सोचते हैं। और इसमें एक ग्रुप ऐसा होता है जो बहुत ज्यादा ही फेमस होता है, तो वो कौन सा ग्रुप होता है, उसका नाम होता है जैकोबियन क्लब, ठीक है? उसका नाम होता है जैकोबियन क्लब। वो बहुत ही ज्यादा उस टाइम पे फेमस हो रखा होता है। जैकोबियन क्लब क्या होता है? जैकोबियन क्लब पुअर पीपल्स का ग्रुप होता है, उसमें रिच पीपल्स अलाउड नहीं होते, उसमें रिच पीपल्स का कोई काम ही नहीं होता है। पुअर पीपल्स का जैकोबियन क्लब ग्रुप होता है, उसमें सारे पीपल्स इकट्ठा होते हैं और एक साथ सहमति से बात करके, विचार करके कोई फैसला लेते हैं, ठीक है? जैकोबियन क्लब्स में ज्यादातर शू कीपर्स, ड्राइवर्स, सर्वेंट्स, ये सारे लोग होते हैं, ठीक है? ये सारे पॉलिटिकल ग्रुप्स में होते हैं। जैकोबियन क्लब बहुत फेमस होता है उस टाइम पे। और जैकोबियन क्लब्स का पहनावा कैसा होता है, वो लोग ना एक ट्रेंड सेट करते हैं, वो लोग ट्रेंड सेट करते हैं। जो रॉयल्स लोग होते हैं, रिच पीपल्स होते हैं, वो नी लेंथ तक के कपड़े पहनते हैं, घुटने तक के कपड़े पहनते हैं वो लोग। लेकिन जो जैकोबियन क्लब्स होते हैं वो बोलते हैं कि अरे भाई हम लोग नी लेंथ के कपड़े नहीं पहनेंगे, हम तो अपना एक नया ट्रेंड सेट करेंगे। तो वो लोग एंकल लेंथ तक के कपड़े पहनते हैं, एंकल लेंथ तक के कपड़े पहनते हैं और मेल्स रेड कैप होती है वो डालते हैं। वुमेन्स को रेड कैप लेना अलाउड नहीं होता है, बट यही उनका पहनावा होता है, ठीक है। वुमेन्स भी इस दौरान बहुत एक्टिव होती है, क्लब्स में, पॉलिटिकल क्लब्स में हिस्सा लेती है वो भी इस दौरान। इस दौरान समर्स आ जाता है, ठीक है। फ्रांस में समर, गर्मियाँ आ जाती है। क्या होता है गर्मियों में कि भुखमरी हो जाती है, मतलब कि बेरोजगारी हो जाती है, पैसा नहीं होता है खाने के लिए लोगों के पास, और खाना होता भी है तो महंगा इतना होता है, महंगाई इतनी बढ़ चुकी होती है कि उनके पास पैसा ही नहीं होता कि वो अपनी नीड, अपनी ज़रूरतों को पूरा कर सके। तो वो लोग बहुत गुस्सा होते हैं, वो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट, एंगर निकालते हैं। किस पे निकालते हैं एंगर? किंग पे, लुइस सिक्सटीन पे वो लोग गुस्सा निकालते हैं। वो लोग बोलते हैं कि अरे भाई इतना क्या, उन्होंने, मैंने बताया था आपको, इतना टैक्स बढ़ा दिया था क्योंकि पैसे ही नहीं थे फ्रांस के पास। तो लोग सोचते हैं कि इतना टैक्स बढ़ाने की ज़रूरत क्या थी, और ज़रूरत थी भी तो सिर्फ हम लोगों से ही, थर्ड स्टेट से ही टैक्स क्यों लिया जाए, ठीक है। तो इतनी भुखमरी हो जाती है फ्रांस में कि लोग क्या करते हैं, लोग ना किंग का जो किंगडम होता है, जो महल होता है जिसमें वो रहता है, उसके ऊपर धावा बोल देते हैं, ठीक है, उसके ऊपर हमला कर देते हैं, के अंदर घुस जाते हैं और जितने भी सैनिक होते हैं, जितने भी बॉडीगार्ड्स होते हैं किंग्स के, तो उनको मार देते हैं, उनको ख़त्म कर देते हैं और किंग को हॉस्टेज बना लेते हैं। हॉस्टेज मीन्स किंग को बंदी बना के पकड़ लेते हैं बहुत देर, ठीक है। और एक लॉ निकालते हैं, एक तरीके का इलेक्शन करके एक चीज़ बोलते हैं कि हम आज से कोई भी, जितने भी लोग होते हैं वो बोलते हैं कि जितने भी रॉयल पीपल्स हैं उनको हम बंदी बना लेंगे, उनको जेल में डाल देंगे, ठीक है। ये वो बोलते हैं। ये सारे लोग जितने भी इकट्ठा होते हैं, जितने भी किंगडम पे धावा बोल देते हैं, वो सब बोलते हैं कि हम लोग जितने भी रॉयल्स पीपल है उन लोगों को ना बंदी बना के जेल में डाल देते हैं, ठीक है। तो इतने में ही एक बात पता चलती है फ्रांस के लोगों को, फ्रांस के लोग, इल्ज़ाम लगता है, किस पे इल्ज़ाम लगता है? लुइस सिक्सटीन पे। लुइस सिक्सटीन बेचारा पहले से ही जेल में, जेल में होता है, उसके ऊपर इल्ज़ाम लगता है कि उसने देश के साथ धोखाधड़ी किया है, देश को धोखा दिए, ठीक है। तो धोखा कैसे दिया है मैं आपको बताती हूँ अभी। तो जो किंग होता है, लुइस सिक्सटीन होते हैं, किंग ऑस्ट्रिया और प्रूशिया को बोलता है कि आप लोग फ्रांस के ऊपर हमला कर दो, फ्रांस को हमला कर दो, वहाँ जितने भी मेल फीमेल जितने भी लोग हैं, चिल्ड्रंस हैं, उनके ऊपर हमला कर दो, उनके ऊपर उन सबको मार दो। ये बात किसको पता चलती है? फ्रांस के लोगों को पता चल जाती है। तो फ्रांस के लोग इतना गुस्सा होते हैं किंग से, वो लोग क्या करते हैं, किंग को मार देते हैं। मार कैसे देते हैं? का ग्लिटिन, का गेलेटिन कर देते हैं, मतलब कि उसका गला काट के उसको मार देते हैं। क्वीन के साथ भी वो लोग ऐसा ही करते हैं, क्वीन का भी गला काट के वो मार देते हैं, ठीक है। तो फिर राजा भी खत्म, रानी भी खत्म। अब क्या, अब क्या होगा?
फ्रांस का। तो क्या होता है ऐसे में मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर पावर में आ जाते हैं। वो पावर में आ जाते हैं का पावर ऐसा होता है कि लोग बहुत डर जाते हैं, लोग उनसे डरने लगते हैं। डरने लगते हैं। वो जैकोबियन क्लब के क्या होते हैं, जैकोबियन क्लब के लीडर होते हैं। और जैकोबियन क्लब पुअर पीपल्स का था। जैकोबियन क्लब जो था वो सिर्फ पुअर पीपल्स का था, उसमें पुअर पीपल्स के लोग थे। तो जो मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर होते हैं वो क्या करते हैं, वो ना चेंज कर देते हैं। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि चेंज कर देते हैं। वो बोलते हैं कि जो महंगा ब्रेड है उसको हम बैन कर रहे हैं, वो बैन कर रहे हैं, लोग सिर्फ सस्ता ब्रेड ही लेंगे। वो चर्चेस, जितने भी चर्चेस होते हैं उनको बंद करवा देते हैं। वो बोलते हैं चर्च की जगह यहाँ ऑफिसेस खुलेंगे, ऑफिस में जाएंगे लोग। तो ऐसे लोग उसके टेरर से बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। वो बोलते हैं कि नहीं, हमें कुछ करना होगा। तो सारे लोग मिल के केस करते हैं। किस पे केस करते हैं? मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर पे मिलके केस करते हैं। केस करते हैं और उसका भी, मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर का भी गिलेटिन कर देते हैं, वो भी गला काट के मार देते हैं। ठीक है, तो अब क्या होता है, अब राजा भी खत्म था, रानी भी खत्म ही थी, मर गई थी, सबने मिलके उस उनके राज्य को खत्म कर दिया था। मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर जो थे वो पावर में आ गए थे, लेकिन उनको भी मार दिया गया था उनके टेरर की वजह से। ठीक है, तो अब क्या होता है, अब मिडिल क्लास जो होती है वो पावर में आ जाती है। मिडिल क्लास पावर में आ जाती है। लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव जो होते हैं वो पावर्स में आ जाते हैं। ठीक है, उनके हाथ में सब कुछ होता है। ठीक है, लीडर्स बन जाते हैं वो लोग। लेकिन क्या होता है, वो सब आपस में लड़ने लगते हैं। लोगों की सॉल्यूशन ढूंढने के बजाय, प्रॉब्लम के सॉल्यूशन ढूंढने के बजाय वो लोग आपस में ही लड़ना स्टार्ट कर देते हैं, लड़ना स्टार्ट कर देते हैं। तो अब देश का क्या होगा, अब अगर लोग आपस में ही लड़ने लग गए तो लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, ये लोग आपस में लड़ने लगते हैं। अब इनका भी रूल खत्म हो जाता है। अब आपने देखा कि अब कौन करेगा, अब कौन करेगा, जो फ्रांस है उसको, फ्रांस जो है उसको रूल कौन करेगा, तो संभालेगा कौन? तो रूल कौन करता है, मैं बताती हूँ। नेपोलियन, नेपोलियन आते हैं पावर में। उससे पहले मैं आप लोगों को वुमेन रिवॉल्यूशन के बारे में बता देती हूँ। ठीक है, तो वुमेन रिवॉल्यूशन क्या होता है? From the very beginning, women were active participants in the events which brought about so many changes in French society. जो वुमेन्स होती हैं उनके हस्बैंड्स जो होते हैं वो आर्मी में चले जाते हैं लड़ने। वुमेन्स घर पे रहती है, घर का काम करती है, बच्चों को संभालती है, साथ साथ बाहर का भी काम करती है। तो वुमेन्स होती है उनको पढ़ने नहीं दिया जाता था, पढ़ने नहीं दिया जाता था, बाहर काम करने नहीं दिया जाता था। तो ऑब्वियस सी बात है, उस ज़माने की बात है, इस ज़माने की बात नहीं।
तो ये बहुत गलत चीज़ हो जाती थी। Most of the women of third estate had to work for living. Third estate की वुमेन्स थी को रहने के लिए, खाने पीने के लिए वर्क करना पड़ता था, ठीक है, काम करना पड़ता था। Their wages were lower than those of mens. They demanded equal pay for equal work. तो काम करती थी, ये जो सैलरी होती थी, जैसे सैलरी है मेन और वुमेन की, मेन को ज़्यादा सैलरी दी जाती थी, उसके मुकाबले जो वुमेन्स होती थी वो वर्क करती, उनको मेन से कम सैलरी दी जाती है। लेकिन काम तो दोनों इक्वल कर रहे हैं ना, मेन और वुमेन दोनों बराबर कर रहे हैं, लेकिन सैलरी क्यों कम है? ये इक्वालिटी नहीं थी, ठीक है। वो इक्वालिटी चाहिए थी, उनको इक्वालिटी चाहिए थी कि उनके साथ भी इक्वल राइट्स हो, जैसे मेन को किया जाता है, जैसे सारे मेंस को जाती है राइट्स, वैसे वुमेन्स को। लोग ये सोचते। In order to discuss and voice their interest, women stand, started their own political clubs and newspapers. Women's जो थी उसने अपना खुद का पॉलिटिकल क्लब्स चला लिया था, खोल खोलना स्टार्ट कर दिया था कि हम लोग अब मिलके साथ में पॉलिटिकल क्लब बनाते हैं और काम करेंगे। One of their main demands was that women must enjoy the same political rights as men. उनके यही डिमांड थी, सेम इक्वालिटी देनी चाहिए जैसे मेन को दी जाती है वैसी वुमेन को सेम इक्वालिटी दी जाए, उनके यही डिमांड थी। ठीक है। Some laws were introduced to improve the position of women. Laws भी बने प्रूव करने के लिए वुमेन्स की पोजीशन को, ठीक है। Their struggle still continues in several parts of the world. It was finally in 1946 that women in France won the rights to vote. 1946 में क्या होता है, वुमेन्स को राइट दिया जाता है वोट करने का। उससे पहले वुमेन्स को राइट ही नहीं होता कि वो वोट कर पाए। राइट क्या, उनको पढ़ने तक नहीं दिया जाता था, उनको स्कूल तक नहीं जाने दिया जाता था, ठीक है। इसी में एक वुमेन लीडर होती थी पॉलिटिकल पार्टी की, लीडर का नाम होता ओलंपिया। उसने क्या किया, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी, सबसे लड़ी, उसने बोला कि इक्वली राइट्स देने चाहिए। वो जब क्वीन जिंदा थी उस टाइम पे ओलंपिया जाके क्वीन से बोलती है कि हमें इक्वल राइट्स चाहिए। क्वीन से बोला, नेशनल असेंबली में भी बोला, बट कोई फ़ायदा नहीं हुआ, ठीक है। फिर उस टाइम पे जब मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर रूल कर रहे थे, उनको भी बोला, उन्होंने बोला कि वुमेन्स के जितने भी, मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर ने बोला कि वुमेन्स के जितने भी पॉलिटिकल क्लब्स हैं उनको बंद करवा दिया।
तो जो ओलंपिया थी वो तो बहुत स्ट्रांग थी, उसने बोला अरे ऐसा क्यों, इक्वल राइट्स देना चाहिए। बोल रही थी जो जैकोबिन क्लब के लोग हैं, जो लीडर्स हैं, जो लोग हैं, वो बहुत ही गंदे हैं क्योंकि वो वुमेन्स को रिस्पेक्ट नहीं देते, वुमेन को इक्वली राइट्स नहीं। तो मैक्सिमिलियन तो भाई जैसे मैंने बताया उसके खिलाफ जो भी जाता था वो उनको मार देता था, ठीक है, तो गिलेटिन करवा देता। तो मैक्सिमिलियन ने क्या किया, एग्जीक्यूट करवा दिया किसको, ओलंपिया को, ठीक है। लेकिन 1946 में ऐसा दौर आता है कि वुमेन्स को राइट मिलते हैं क्या करने के, वोट करने के, और धीरे-धीरे चीज़ें भी बदलने लगती है वुमेन्स के लिए। अब हम आते हैं द अबॉलिशन ऑफ स्लेवरी, ठीक है। There was a triangular slave trade among Europe, Africa and America. Slaves, slaves जो होते थे उनको ट्रेड किया जाता था। किन देशों में ट्रेड किया जाता था? यूरोप में, अफ्रीका में एंड अमेरिका में। इन दो देशों में स्लेव्स होते थे उनको ट्रेड किया जाता था, बेचा जाता था। In the 18th century, there was a little criticism of slavery in France. No law were passed against it. कोई लॉ नहीं था इसके अगेंस्ट, पास नहीं। स्लेव्स वो ट्रेड करते थे और उसका एक ग्रुप बन गया था ट्रेड करने का स्लेव्स को, ठीक है। It was in nineteen, it was in 1794 that the convention made free all slaves. Nineteen, uh, 1794 में एक लॉ बना, कन्वेंशन मेड हुआ जिसमें बोला गया कि जितने भी स्लेव्स हैं उनको फ्री कर दो, उनको रिहा कर दो। तो क्या करते थे, जितने भी स्लेव्स होते थे उन शिप्स में डाल के तीन-तीन महीने तक बंदी बना के रखते थे और उनको ट्रेड कर देते थे डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज, ठीक है। But 10 years later slavery was reintroduced by Napoleon. Temporary जो स्लेवरी था वो बैन हो गया था, वो बंद हो गया था, लेकिन रीइंट्रोड्यूस वो फिर से दोबारा स्टार्ट हो गया था। किसने स्टार्ट किया था? नेपोलियन ने दोबारा से स्लेवरी को स्टार्ट किया था। It was finally in 1848 that slavery was abolished in the French colonies. लेकिन एक ऐसा टाइम आता है 1848 में जब स्लेवरी बैन हो जाता है, ठीक है, अबॉलिश्ड हो जाता है। अब हम पढ़ेंगे नेपोलियन, लास्ट टॉपिक है हमारे चैप्टर। ये दोस्तों नेपोलियन होते हैं, मैंने बताया किंग क्वीन का राज खत्म हो जाता है। उसके बाद फ्रा, अ, फ्रांस देखती है कि क्वी-, अ, किंग क्वीन से भी नहीं हुआ कुछ।
इक्वल राइट्स नहीं दिए, चेंज कर दिया, चेंज करवा दिया। फिर कौन आता है? फिर आता है मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर आते हैं, लेकिन उनसे भी कुछ नहीं, फ्यूचर तो है ही नहीं, वो कुछ कर ही नहीं रहे, इक्वल राइट्स ही नहीं दे रहे, तो लोगों को वो चीज़ पसंद नहीं आती थी, इसलिए उन, उनको भी हटा दिया गया, भी ग्लिटन करवा दिया गया, ठीक है। फिर नेक्स्ट थे लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव, वो आपस में ही भिड़ गए थे, वो देश क्या संभालेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद नेपोलियन था। नेपोलियन ने खुद को राजा घोषित करा था। कैसे घोषित करा था? एक टाइम था जब क्राउन पहनाया जाता था राजाओं को, ठीक है। तो नेपोलियन को जो क्राउन पहनाने जा रहे थे उसके हाथों से छीन के नेपोलियन खुद को क्राउन पहना लेता है, ताज पहना लेता है। वो बोलता है कि कोई रिलीजियस के ऊपर नहीं हो सकता, तो ऐसे उसकी सोच थी। In 1804 Napoleon crowned himself emperor of France. 1804 में नेपोलियन जो है वो क्राउन्ड हिमसेल्फ, वो राजा बनता है, ठीक है। He set out to conquer neighboring European countries, uh, disposing dynasties and creating kingdoms where he placed members of his family. तो उसने मॉडर्न सिटी, मतलब बहुत सारी चीज़ें मॉडर्न कर दी थी कंट्री में, जिससे कि जो उसके देश के पड़ोसी देश थे वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे कि इतना भी क्या मॉडर्न करना देश, ठीक है। तो एक टाइम था जब नेपोलियन ने टैक्स बढ़ाना स्टार्ट कर दिया था, टैक्स बढ़ाना स्टार्ट कर दिया था, लोग उससे परेशान हो गए थे, जितने भी उसके पड़ोसी देश थे वो परेशान हो गए। फिर क्या होता है, He saw his role as a modernizer of Europe. He was finally defeated at Waterloo in तो एक टाइम था उसको डिफीट कर दिया, उसको मार दिया जाता था। कब मरता है नेपोलियन? वाटरलू इन 1815 में नेपोलियन को मार दिया जाता है। जितनी भी कंट्रीज होती है, पड़ोसी देश होते हैं जितने, वो लोग एक साथ मिलके बोलते हैं कि इतना भी क्या मॉडर्न करना, और वो टैक्स भी बढ़ा रहा है, तो हम वो मार देते हैं, उसको ख़त्म कर देते हैं, ठीक है। तो उसकी डेथ कब होती है? वो मरता है 1850, डिफीटेड होता है वाटरलू में, ठीक है। तो ये आप पढ़ लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज का टॉपिक यहीं ख़त्म होता है। ये चैप्टर आपको कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच. अब मैं नेक्स्ट लेक्चर में, थैंक यू दोस्तों।